नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है, कभी आपने ध्यान दिया होगा कि रात्रि के समय जब आप बहुत गहरी नींद में होते हैं और एकदम से आपको ऐसा लगता है कि किसी ने आपको उठाया है, या कभी आपको ऐसे वाइब्रेशंस आते हैं, या एकदम से आपकी अचानक नींद खुल जाती है और उस समय पर जब भी आप समय देखते हैं तो वो मध्य रात्रि से थोड़ा सा ऊपर का समय यानी अमृत वेला का समय होता है, जो होता है तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक का समय। और ये बहुत शुभ समय होता है। इस समय पर अचानक आपकी नींद जो है बार बार खुलती है। जीवन में कई बार आपने ऐसा गौर किया होगा कि इसी समय पर लगातार आपको कुछ कुछ समय पर जो है आपकी नींद का अचानक खुलना होता है। तो ऐसा क्यों होता है? कई बार जो लोग होते हैं उसे समझ नहीं पाते हैं और उस समय का जो लाभ है वो प्राप्त नहीं कर पाते हैं। ये जो संकेत होते हैं या जो ये वाइब्रेशंस होती हैं या क्यों हम ही इस समय पर उठते हैं, ऐसा कई बार लोगों के मन में विचार आता है, परंतु कई बार ऐसा सोचते हैं कि सपने की वजह से हमारा जो इस समय पर नींद का खुलना हुआ है या फिर हमने अचानक ही कुछ हुआ होगा जो हम अचानक उठ गए हैं, परंतु ऐसा नहीं होता है। ये जो समय होता है ये जो है परमात्मा या भगवान या जिस भी ईश्वर को आप मानते हैं, जिस भी गुरु को आप मानते हैं, जिनकी भी आप प्रार्थना करते हैं, जिनकी भी आप पूजा करते हैं, वो जो है खुद साक्षात ही आपको जो है उस समय पर उठाते हैं तथा कहते हैं कि ये समय आपका है, इस समय पर उठकर जो है आप इस पूरे समय का लाभ लीजिए। तीन बजे से लेकर जो पाँच बजे का समय होता है वो अमृत वेला का समय कहलाता है, यानी दिव्य शक्ति का समय होता है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी का समय होता है। ये संकेत होते हैं भगवान की तरफ से, ईश्वर की तरफ से कि आप जो है इस अमृत वेला का या ये जो अमृत बरस रहा है इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाएं। दिव्य शक्तियाँ जो है बहुत तेज़ी से इस समय पर एक्टिव होती हैं और जो ऊपर का जितना भी आसमान या जो कह सकते हैं यूनिवर्स होता है वहाँ से बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन जो है धरती पर इस समय पर गिराई जाती हैं, या एक तरीके से जो लोग इस समय पर उठकर योगा करते हैं, meditation करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, या इस समय पर उठकर अपने इष्ट या भगवान को याद करते हैं, उन्हें इस पूरे समय का लाभ जो है प्राप्त होता है। इस समय पर जितनी पॉजिटिव वाइब्रेशंस होती हैं, अगर आप उठते हैं और आप अपने इष्ट को याद करते हैं, आप अपने भगवान को याद करते हैं और आप ये सोचते हैं कि भगवान आ, हमने जो भी आपने हमें दिया है आज तक उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, या आप प्रार्थना करते हैं कि आप मुझे कृपया संकेत दें कि मेरे जीवन का क्या लक्ष्य है, मेरी आत्मा जो है इस शरीर में क्यों आई है, या जो मैंने कर्म किए हैं क्या वो पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं, या किस प्रकार से मुझे आगे अपने जीवन में जो है लक्ष्यों को प्राप्त करना है। और भाइयों और बहनों, क्या आप जानते हैं क्योंकि आप इतने भाग्यवान हैं या कह सकते हैं ये जो आपके पिछले कर्मों के फल हैं, जैसे जो पिछले आपने कर्म किए हैं या कह सकते हैं कर्म रूपी बीज जो आपने बोए हैं, ये वो समय है जब आपको इनका पूरा पूरा लाभ प्राप्त होगा।
आप अगर सिर्फ एज ए टेस्ट देखना चाहते हैं या आप सिर्फ एक उपाय कर कर देखना चाहते हैं तो आप क्या करें, जब भी आपकी, अब आप जैसे ध्यान दीजिएगा कि तीन से पाँच बजे के बीच में आपकी कभी भी नींद खुलती है, साढ़े तीन या चार, साढ़े चार बजे तक, तब आप केवल उठकर आप जो है थोड़े रिलैक्स हो जाएं, दोनों हाथ जोड़ें और दोनों अपने हाथों को आसमान की तरफ फैलाकर ईश्वरीय शक्ति से प्रार्थना करें कि हे परमात्मा मुझे ज्ञान दे, मुझे ज्ञान नहीं था, कृपया आप मुझ पर जो है मेहरबान हो या आप मुझ पर जो है अपना आशीर्वाद बनाएं और मुझे बताएं कि मैं अपने जीवन में किस प्रकार से अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकता हूं, मुझे आगे का रास्ता दिखाएं। आप चाहें तो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है हम स्टडी करते हैं, हम बहुत लेट नाइट बिजनेस से आते हैं या हम जॉब कर रहे होते हैं या काफ़ी थक गए होते हैं, तो उस समय पर जब भी आपकी नींद खुले, आप उस जो समय है मैं कहूँगी वो आपका विश पूरी करने का समय होता है, तो उस समय पर वापस से ना सोएं। आप जो है उस दिव्य शक्ति का निरादर ना करें, उस समय पर उठकर उन्हें धन्यवाद दें, उन्हें प्रार्थना करें और सबसे ज़्यादा आप जितना ज़्यादा धन्यवाद करेंगे कि भगवान मैं आपका धन्यवाद करता हूँ या ईश्वर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ या जिस भी धर्म को आप मानते हैं उनका धन्यवाद करें कि आपने मुझे इस जीवन में जो कुछ भी दिया है मैं आपका आभारी हूँ, कृपया मुझे रास्ता दिखाएं कि अब मैं आगे अपने लक्ष्यों को किस प्रकार से प्राप्त करूँ। तो आप क्या करेंगे, सिर्फ प्रार्थना करके अगर आप बहुत थक गए होते हैं या आप बहुत ज़्यादा स्टडी करी होती है, रात को लेट आए होते हैं जॉब से या बिजनेस से, तो आप जो है उनका धन्यवाद देकर प्रार्थना कर कर आप सो जाएं। आप तीन से चार बार ये कर कर देखें, आप देखेंगे अपने जीवन में आपको खुद सुधार दिखने लगेगा, पॉजिटिव एनर्जीज आपके जीवन में आने लगेंगी और आपको रास्ते जो हैं अपने आप मिलने लगेंगे। आपका जो समय है वो परिवर्तित होने लगेगा। आपका जो है जितना भी ब्लॉकेजेस है मनी को लेकर, अबंडेंस को लेकर या आपके जीवन में कोई भी ब्लॉकेज है वो धीरे धीरे जो है हटने लगेगा। आपको अपने जीवन का लक्ष्य प्राप्त होने लगेगा, संकेत प्राप्त होने लगेंगे कि आगे आने वाले समय में अब आपको जीवन में क्या करना है या क्या नहीं करना है। क्योंकि ऐसा होता है जब ईश्वरी शक्ति या परमात्मा हमें संकेत देता है, वो खुद हमारे पास आकर हमें जब उठाते हैं या कहते हैं ये अमृत वेला का समय है, आप इस समय पर उठिए, अपने कार्यों में गति लाइए, तब वही ईश्वर से जब आप प्रार्थना करके आगे कहते हैं कि आप हम पर जो है अपनी कृपा बनाइए या आप हमें बताइए कि अब हम आगे कैसे अपने रास्ते को प्राप्त करें, हमारे जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करें, तो वो अपने आप ही आपके जीवन की दिशाओं को उस तरफ मोड़ेंगे। लोग जो है आपसे मिलने लगेंगे, लोग जो है आपके पास आने लगेंगे और आपको जो है अपने आप ही आगे की जो जितने भी ब्लॉकेजेस हैं वो निपट कर आपके जीवन में आपको लक्ष्य की प्राप्ति होने लगेगी। अब जो ये अमृत वेला का समय होता है ये बच्चों के लिए भी बहुत खास होता है। या आपने कभी गौर किया होगा तो पुराने ज़माने के जितने भी लोग होते थे वो इसी समय पर उठकर जो है अपना कार्य पूर्ण कर लेते थे।
और जितने भी आज तक के जितने भी महान या जो उच्च कोटि के व्यक्ति हैं जिन्होंने अपने जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त किया है या जिन्होंने अपने जीवन में सदैव इस धरती या पृथ्वी में कुछ ना कुछ ऐसा दिया है जिसकी मानवता को ज़रूरत थी, तो आप देखेंगे कि उनके जीवन में जो सबसे प्रथम नियम होता है वो सुबह जल्दी उठकर कार्य करने का ही होता है। तो आप अगर इस समय पर उठते हैं तो आपके ज्ञान में वृद्धि होती है, आपके चेहरे पर चमक आने लगती है, आप में वशीकरण की शक्तियाँ बढ़ने लगती हैं, आप जो है जितनी भी नेगेटिव वाइब्रेशंस हैं उन्हें दूर करने लगते हैं, अपने आप ही पॉजिटिव लोग जो हैं आपके आसपास आने लगते हैं, आपके दोस्त या आपके रिश्तेदार जो कि बहुत पॉजिटिव हैं उन्हीं से आपका लगातार मिलने का जो है समय बनने लगता है। साथ ही साथ आपके जितने भी धन के ब्लॉकेजेस हैं वो भी धीरे-धीरे निपटने लगते हैं। धन जो है ब्लॉकेजेस जब होते हैं, अबंडेंस के जो ब्लॉकेजेस होते हैं, कर्ज बहुत बढ़ जाता है, या जीवन में अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि अशांति की स्थिति आ रही तो वो केवल जो होता है आपके कर्मों या आपके ग्रहों के कारण होता है। और अगर हम अमृत वेला में, उसे अमृत वेला ही इस, इसलिए कहा गया है क्योंकि पुराने ज़माने में या शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि जो 3 बजे से लेकर 5 बजे का समय होता है, इस समय पर जो है ईश्वरीय शक्ति जो है अमृत की बौछार इस धरती पर करती है। जो मानव या जो मनुष्य इस समय पर उठकर उस समय में अपना ध्यान लगाता है, ईश्वर को याद करता है, ईश्वर को धन्यवाद देता है, तो उसे जो है उस अमृत का पूरा पूरा फ़ायदा भी प्राप्त होता है और उसके जीवन में जितने भी रुकावटें हैं, जितनी भी कमियां हैं वो पूर्ण होने लगती हैं और कहीं ना कहीं जो है उसको अपने आप ही ईश्वरी संकेत प्राप्त होकर जो है आगे के रास्ते मिलने लगते हैं। आप अगर इस समय पर उठ जाते हैं और आप अब चाहते हैं कि आगे हम क्या करें, यानी अगर आप, जैसे मैंने पहले बताया कि अगर आप लेट नाइट हैं और आप सिर्फ कर कर देखना चाहते हैं तो ईश्वरी धन्यवाद कर कर आप वापस से सो जाएं, परंतु कभी भी इसका निरादर ना करें कि आपकी नींद खुली हो, आप करवट लेकर जो है दूसरी तरफ होकर सो गए, ऐसा बिल्कुल ना करें। अब आप अगर आगे नेक्स्ट स्टेज तक जाना चाहते हैं और इन पूरे अमृत वेला का पूरा लाभ उठाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हमें जो है इस समय का पूर्ण लाभ प्राप्त हो, तो क्या करेंगे आप? आप सभी जो है उठकर जो है आप जो भी आपकी दैनिक दिनचर्या जैसे भी स्टार्ट होती है आप वैसे कर कर उसके बाद जहाँ पर भी आप पूजा पाठ करते हैं, जहाँ आपको शांति महसूस होती है, जिस भी कमरे में, जिस भी जगह पर कुर्सी हो, टेबल हो, जहाँ भी आपको बहुत शांति प्राप्त होती है वहाँ पर आप बैठ जाएं और उसके बाद जो है आप ज्ञान की मुद्रा मुद्रा लगा लें। ज्ञान की मुद्रा जो होगी आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आपको किस प्रकार से अपनी तर्जनी और अंगूठे या इंडेक्स फिंगर और थंब को जो है टच करना है, प्रेशर पॉइंट हल्का सा दबाना है और ये दोनों हाथों को आपको जो है ऐसे ही करना है। आप चाहे तो कुर्सी पर बैठकर कर सकते हैं या फिर आप ज़मीन पर बैठकर जो है आलकी पालकी मार कर जो है आपको ये ज्ञान की मुद्रा लगानी है। ज्ञान की मुद्रा जो होती है सभी के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। ऐसा माना जाता है इससे जो है मानसिकता में जो विकार आ रहा है या बहुत ज़्यादा अशांति रहती है, झगड़े बहुत होते हैं और या आपके आसपास ऐसे बहुत से लोग आ गए हैं जो कि आपके जीवन में कहीं ना कहीं बहुत नेगेटिविटी दे रहे हैं, नकारात्मकता दे रहे हैं, तो उनकी वाइब्रेशंस आपके जो है ऑरा को छू नहीं पाएगी और आपको परेशान नहीं करेगी। शास्त्रों में भी लिखा गया है कि जो भी व्यक्ति ज्ञान की मुद्रा अमृत वेले के समय लगाता है, उसके जीवन में उसे ज्ञान की ऐसी उपलब्धियां प्राप्त होती हैं जो कि उसके जीवन को सुधारने में लाभदायक होती हैं और उसके अपने जीवन में जो है सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। सुख केवल जो है यहाँ धन का सुख ना देखें, सुख जो होते हैं ज्ञान का सुख होता है, सम्मान का सुख होता है, पारिवारिक सुख होता है, प्रेम का सुख होता है। और आप सुख जो देखेंगे बहुत ही अलग-अलग तरीके से होते हैं, तो आपके जीवन में आपको वो सभी चीज़ें जो प्राप्त होती हैं, क्योंकि मनुष्य का जीवन जो होता है केवल सिर्फ और सिर्फ धन कमाने के लिए नहीं होता है, उसके अलग-अलग चरण होते हैं। उसका परिवार भी बहुत मायने रखता है, उसका अध्यात्म भी बहुत मायने रखता है, उसके बच्चे भी बहुत मायने रखते हैं, वहीं जो समाज है वो भी बहुत मायने रखता है। आध्यात्म के जीवन में जब उच्चता प्राप्त करना चाहते हैं तो वो भी मायने रखते हैं। तो सभी सुखों की आपको प्राप्ति होती है। अब आप क्या करेंगे, जब आपने ज्ञान की मुद्रा लगाई है तो आपको शांति का अनुभव करने के लिए आप क्या करेंगे, अपने शरीर को जो है जितनी भी नेगेटिव ऊर्जा है उसे आपको बाहर निकालना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, आप लंबी सांस लेकर जो है छोड़ेंगे, यानी आपको सांस को लेना है और छोड़ना है। आप लगातार 10-15 बार कर लीजिए, आपको अंदर से ही जो है ऑक्सीजन की कमी जो लग रही थी वो पूर्ण हो जाएगी, घबराहट जो है वो शांत हो जाएगी, स्थिरता आने लगेगी, मानसिक में, मानसिकता में भी जो स्थिरता है वो प्राप्त होने लगेगी। इसके बाद आप जो है अपने भगवान, जिन्हें भी आप मानते हैं, गुरु को मानते हैं, भगवान को मानते हैं, ईश्वर को मानते हैं, परमात्मा को मानते हैं, जिन्हें भी आप मानते हैं उनसे प्रार्थना कीजिए। आप उनसे सदैव धन्यवाद कहिए कि आपने जो भी हमें दिया है वो बहुत बहुत उसका धन्यवाद। और इसके बाद जो है आप दिव्य शक्तियों से या दिव्य परमात्मा से आप ये कहें कि आप हमें जो है आगे रास्ता दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपने हमें ये जो समय दिया है, आप चाहते हैं कि हम इसका पूरा पूरा लाभ उठाएं, तो अब आगे का रास्ता भी जो है आप ही हमें दिखाएं। शास्त्रों में लिखा गया है जो व्यक्ति इन शक्तियों को पहचानने में कामयाब हो जाता है वो भी, वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी भी दुख को प्राप्त नहीं करता, उसे भय की प्राप्ति नहीं होती है। जीवन में कितना भी बड़ा बदलाव आ जाए वो कभी भी जो है इस चीज़ में तकलीफ़ नहीं उठाता है। सदैव जो भी चीज़ होगी उसके साथ में वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होगी और कहीं ना कहीं उसके लिए जो है बहुत ही ऐसी चीज़ें के रास्ते खुलने वाले हैं, क्योंकि अगर ईश्वर आपको संकेत दे रहे हैं किसी चीज़ का तो आप खुद ही समझ सकते हैं, जब ईश्वरीय शक्तियाँ हमारे आसपास होती हैं, हमें संकेत देती हैं, तो वो कुछ ना कुछ हमें आगे बताना चाह रही हैं। वो बताना चाह रही हैं कि आपके जीवन में जो है क्या चीज़ें आने वाली हैं, क्या कुछ नया होने वाला है या क्या आपके लिए आगे का समय जो है लेकर आने वाला है।
और।
कई भाई बहन अगर जो ज्ञान की मुद्रा नहीं लगा सकते हैं तो मैं कहूँगी इस समय पर अगर आपके घर में पेड़ पौधे हों तो आप उनमें जल दीजिए, आप उनसे थोड़ी बातचीत कीजिए, आप हंसिए मुस्कुराइए। और meditation का म्यूज़िक सुनने से भी, क्योंकि जब हम कोई भी चीज़ कानों से सुनते हैं तो उसकी ध्वनि से भी जो है हमारे सबकॉन्शियस माइंड में वाइब्रेशंस होते हैं तथा उसका पूरा प्रभाव जो है हमारे शरीर में देखने को मिलता है। तो आप जो है इस प्रकार से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। आप, आप जैसे सुबह के समय की जो अजान होती है वो सुन सकते हैं, सुबह के समय की जो गुरबानी होती है वो सुन सकते हैं, सुबह के समय के जो भजन होते हैं वो सुन सकते हैं, परंतु आपको इस समय का पूरा पूरा लाभ उठाना है। अब जो सबसे ज़्यादा सवाल होते हैं कि तीन बजे उठकर या पाँच बजे उठकर हम इतनी ठंड होती है या हम नहा नहीं सकते हैं, तो कोई चिंता की बात नहीं है। आप केवल मुंह, हाथ और स्पेशली जो आपकी आंखें होती हैं उसे ठंडे पानी से धो लीजिए। उसके बाद स्वच्छ कपड़े पहनकर आप इस बात का ध्यान रखें कि शरीर की शुद्धता हो, सिर्फ इतना आपको ध्यान रखना है। और उस समय के बाद जो है आप परमात्मा में लीन हो जाइए या आप जो है परमात्मा के साथ जुड़ने की कोशिश कीजिए। अपने आप ही आगे के जो चमत्कार हैं आपके जीवन में घटित होने लगेंगे और आप खुद जो है एक से डेढ़ महीने में फ़र्क देखेंगे। और आप खुद जो है, जो इंसान जिस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करता है, शांति उसकी प्राप्ति होने लगेगी। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।